अपना जात पात भूल कर सिर्थ कौज के लिए एक हुए हैं इसलिए मैं उनको भी धन्यवाद देता हूँ भाईयो आज का दमाना बड़ा कटिन है ऐसा वक्त पिछले सत्तर साल में हम कभी नहीं देखे थे यहाँ पर हर पंदरा मिनिट में दलितों के खिलाफ अपराग होता है और हर सब्ता कम से कम ग्यारा दलित लोग मारे जाते हैं और छे मैलाओं पर हर दिन अत्याचार होता है और दस सालों में इस इदर की पूरी थ्यास हम अगर लेंगे तो यह चार साल में जो अन्याए बढ़ रहे हैं जो अत्याचार बढ़ रहे हैं वो सबसे ज़्यादा है कम से कम 66% चाहसी फीसद आज अन्याए ज़्यादा हो गए हैं यह क्यों हो रहे हैं कि जब सरकार जो अन्याए करने वाले लोग हैं जो अत्याचार करने वाले लोग हैं जो सोशन करने वाले लोग हैं उनको प्रोटसाइद करती है उसी लिए ये बढ़ रहे हैं अगर उनके खिलाब एक्शन लिया जाएगा या एक्शन लिया तो ऐसे जो भी मुश्किलाथ हैं कटिनाईया हैं कम होते जाएगा लेकिन ये गावर्मेंट मुश्किल को कम नहीं कर रही है मुश्किलाथ को बढ़ा रही है इसलिए चाए वो गुजरात में हुना का घटना हो चाए वो यूपी में हो रहे घटनाए हो ऐसे बहुत से और खास करके यहाँ पर भी जो विद्यारतियों के उपर भी जो वेमोला के उपर जो घटना घटी वो भी सब को मालूम है तो इसलिए हमको एक हो के लड़ना है और इस लड़ाई में सभी इकटा बनके ही अगर लड़ेंगे तो हमारे समस्या का हल हो जाएगा अगर हम तुटके रहेंगे युनाइटेडली वी स्टैंड डिवाइड़ वी फॉल अगर एक हो के लड़ेंगे हम अपने हकूक भी हासिल कर लेंगे और अच्चाचार करने वालों का भी मुखाबला हम करेंगे तो इसलिए मेरा यही आप से निवेदन है कि पार्लमेंट में जो भी समस्या हमारे सामने आती है उसके लिए अगर बाहर से हमको प्रोच्टा नहीं मिला support नहीं मिला cooperation नहीं मिला तो हम वहाँ पर कितना भी पुकारेंगे कितना भी कहींगे तो उसका कोई महतु नहीं रहेगा अगर हम जो आवाज उठाते आपके तरफ से अगर भार भी वही आवाज उठाई गई अगर उठाया गया तो मैं समझूंगा तो उसको शक्ती मिलती है आज हमें शक्ती मिलना है तो इसी सबाएं ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए ट्राइबल एरियाज में भी आप क्या हो रहा है बहुत से महाँ पर बच्चियों को महिलियाओं के उपर अत्याचार हो रहा है उनका सोशन हो रहा है उनके जमीन छीने जा रहे हैं उनका घर बर्बाद किया जा रहा है वह इसा ही जो दलीद गाओं में रहते हैं उनका छुवाचो तो छोड़िया भी हर जगे अभी है और उसको दूर करने की तो RSS और BJP की जो सरकार है वो तो करेगी नहीं वो तो ये चाहते हैं कि इस देश में समीदान बदलने की बात करते हैं और वो खास कर उनके एक मंत्री ने ये कहा कि हम चुन के आये हैं इसलिए कि समीदान को बदलने के लिए और उस वैसा आदमी वैसा इंसान आज मोधी जी के मंत्री मंडल में है वो करनाटक से आता है और करनाटक में भी यही भाशा बोलता है इसलिए हमने लोगसभा में आवाज उठाए और उसी तरह राजसभा में उसका आवाज उठाए आकरी में उन्होंने माफी मंगा माफी माँगने से काम नहीं होगा समीदान बदलने की बात क्यों आ गई समीदान बदलने की बात क्यों वो लोग कर रहे है खास करके RSS के लोग इसके पीछे गिरे हुए तो हमको एक तरफ समीदान का रक्षन करना है एक तरफ लोगतंत्र का रक्षन करना है दूसरे तरफ हमको जो हकूप मिले हैं 1989 में जो दलितों के हिपाज़त के लिए एक Prevention of atrocities Act जो बनाया गया था उसको भी तोड मोड के आज ए सरकार पेस कर रही है हम बहुत कोशिश किये कि उसको आडिनन्स लाने की लेकिन जब हमने एक छोटा सा समय मुझे मिला था तो उस वक्त उस Adrocity Act को हमने एक आडिनन्स के रूप में लाया लेकिन जब 2014 में उनकी सरकार आई तो उसको उन्होंने पास करने नहीं दिया और उसके बाद में फिर जब उसको स्रीमती सोन्या गाजी जी ने भी लेटर लिखा मुधी जी को और ये कहा जो कानून हमने पहले बनाया था 2013 में और 2014 में जो आडिनन्स के रूप में आया था उसी को पास करना चाहिए तब ओ कानून आज पास हो गया है लेकिन सुप्रीम कोर्ट में उसमें बदलाओ करने की पूरी उन्होंने सरकार को सला दी लेकिन सरकार के तरफ से उनका कोई वकील सुप्रीम कोर्ट में जाके उस केस के बारे में कुछ नहीं कहा लड़ा नहीं इसलिए आज वो केस वैसा की तैसा है और जो सरुलकाश के लिए किया गया एक सक्त कानून था वो सक्त कानून को उन्होंने बरबाद कर दिया उसलिए हम को लड़ना है उस कानून को मजबूत करना है उस मजबूत करने के लिए हम सब यहां पर इकटा हुए वरंगल आईसी जमीन है जहां पर हरमेशा ग्रांती की बात होती है और unity की बात होती है और आज वो unity आपने दिखाया है और हम आपके ओर से पार्लमेंट में लड़ते रहेंगे आप जो भी कहेंगे और यहाँ पर जो भी आपके निर्णे होंगे उसके बारे में पार्लमेंट में हम उठाने की पूरी पूरी कोशिस करेंगे मैं इतनी बात कहिते हुए मेरे को यहाँ पर आज बुला के जो मंदा कृष्णा और दूसरे जो सभी दूसरे पार्टी के लोग हर पार्टी के लोग है मैं किसी एक का संगटनन का नाम नहीं लेना चाहता हूँ वो तो आगे हैं लेकिन दूसरे संगटनन भी इसको मच्बूत के साथ जो साथ दिये हैं उन सब को मैं फिर एक बार धनिवाद देता हूँ ऐसे जो शक्ति आप बढ़ाते रहिए हम आपके साथ हैं इतना कहते वे मेरे शब्दों को समात करता हूँ जैहिन जैभीन